हेलो दोस्तों टैक्स पर वेल्थ में आपका स्वागत है और आज में बात करने वाला हूं रिफंड का refund scam सही सुना refund scam क्या होता है कैसे होता है और आपको क्यों इस trap से बचनी की जरूरत है यह बहुत बड़ा trap है और आज की डेट में इतने message आ रहे हैं लोगों को कि लोग समझ नहीं पा रहे हैं और गलतिया कर दे रहे हैं और अपने account से अच्छे खासे पैसे का नुकसान कर लेत कि इस तरह के message आपके पास भी आया हूं और आप भी उस trap में कहीं फंस चुके हों या माइट भी आप उनके अगले निसाने पर हो तो मैं सबसे पहरे आज बात करूँगा कि refund कैसे होता है और किस तरह के messages आते हैं जिससे कि यह सारे scam हो रहे है गवर्मेंट को भी गवर्में करके आपके पैसे को लेकर निकल जाते हैं तो मैं सबसे पहले एक मैं message पढ़ूँगा वह message आपको दिख भी रहा होगा लेकिन वह message से आपको समझ में आएगा कि किस तरह के message मैं दो message पढ़ूँगा जो मेरे client को आया हुआ हुआ है उनका कहना है कि पहले आता है dear उनके name data लिख हो जाता है वहां से करते हैं वहां पर लिखा है यूर income tax account column reversal your entitled to refund rupees x जो भी था which is your accumulated access over the year kindly click एक link है to submit the formal request for the remittance of your benefit यानि उन्होंने एक amount बताया 54,922 रूपीज यह आपका refund था accumulated formulated था एक दूसरा message फिर उनको आता है यह वह आता है उनके नाम income tax e-filing required to click एक link in order to submit the formal refund request for the remittance of 60,000 रूपीज और required to overdue the excess over the years अगेन एक प्रॉब्लम यह आई कि उनको कहा गया कि भाई आपके refund आयो है पहली चीजह समझे मैं पूरा demo भी देंगे कि किस तरह से लिंक काम कर रहा है और क्याहां आपको रिडिरेक्ट कर रहा है किस तरह से पूरा process हम आपको वीडियो में अलग से भी दिखाएंगे पहले लेकिन समझने कि जुरूत है पहली चीज़ इंकम टैक्स डिपार्टमेंट कभी भी इस तरह के message नहीं करते हैं बहुत क्लियर समझ लीजे इंकम टैक्स डिपार्टमेंट कभी भी ये message आपको नहीं देता है कि कितने refund है क्या refund है और उसके लिए कोई document कभी नहीं मांगा जाता है इंकम टैक्स डिपार्टमेंट से यानि ये जो information हो हमारे हर user के लिए बहुत जरूरी है जो भी return file कर रहा है हो सकता है कि उनको इस तरह के message है तो पहली चीज़ आप इस तरह के trap में ना है दूसरी चीज़ कभी इंकम टैक्स डिपार्टमेंट आपसे किसी भी तरह का bank detail है या bank information नहीं मांगता है एक बात बताएं अगर refund करना मैं भी professional हूँ मैं भी लोगों के return file करते हैं तो पहले return filing का process समझे जब हम return file करते हैं उस समय वहाँ पा account number और सारे detail देते हैं अगर government को refund करना होगा और direct आपके account में कर देए उसको आपके refund की message देने और आपके account detail लेने की जरूरत नहीं है आज की rate में income tax return file करते समय एक account number देना mandatory है दूसरी चीज़ यह basic बास समझ लें कि अगर आपका को refund होगा तो यह आपको return file करते समय आपको पता होना 99% अगर आपका refund हो पता होगा दूसरी चीज़ अगर इस तरह के message आ रहे हैं आप link पर click करते हैं तो अगर उसके पूरे link को समझनी की कोशिश करेंगे वह income tax site नहीं है एक unsecured site है और वह पता नहीं कहां पर आपको ले जाके redirect कर रहा है उसके बाद वह आपसे bank detail आपकी सारी information मांग रहा है अगर आप इस तरह का कोई भी काम करते हैं वह आप से login लेकर आपके account में इंटर करते हैं और आपसाथ के साथ आपके account में जो भी पैसे उसकी चपत लगा देते हैं यानि आपको refund कुछ नहीं मिलने वाला है आपके account में जो भी balance है उसका चपत लगने वाला ह तो कृपिया इस तरह के मैसेज से दूर रहे हैं मैं इसमें चीज़ और जोरूंगा आजकल पेटियम स्कैम भी बहुत चल रहा है पेटियम स्कैम भी सेम फड़े पे हैं आपके अकाउंट की KYC की कोई प्रॉबलम है उसके लिए वो कहेंगे कि एक मैसेज आया है उसके करने की जुरूत है आप डिरेक्ट कर ही नहीं सकते हैं तो किस तरह से कोई बंदा आपका बीना पैन काड लिए बीना आपका अकाउंट में लॉग इन किये आपको रिफंट कैसे कवर कर सकता है और डिपार्टमेंट तो कभी अमाउंट डिस्क्लोज ही नहीं करता है जब अ अब हमने क्यों यह बीडियो बना हमें पहले लगा यह बहुत ज्यादा रिलिवन्ट नहीं है हमारे क्लाइंट को यह मैसेज आया आज से साथ दिन पहले मैं कहीं मीटिंग में बैठा था मैंने उनका फोन नहीं उठा पाया आप विश्वास नहीं करेंगे आदे घंटे के अंदर में उन्होंने मुझे 17 17 बार कॉल किया मैं समझ नहीं पाया कैसी क्या एमर्जेंसी आ गई थे उनके मैं बाहर निकल को फोन किया मैंने उनसे समझनी की कोसिस की वह बहुत जल्दी में थे कि सर मेरा रिफॉंड आया है वह वह वापस चला गया मैंने यह कैसे जाए कि आपका रिफंड 75,000 रुपे थे वापस चला गया आप थोरा सा पहले धंडे हो समझें कि क्या सही में 75,000 रुपे का रिफंड था या नहीं था या बिना कुछ जाने आप उस लिंक पे क्लिक करके आप रिफंड प्रोसेस फाइल करने वाले है रिक्वेस्ट फाइल अपने रिफंड चेक करने का गूगल पर जाएं वहां पर लिखे इंकम टाक्स रिफंड स्टेक्टस क्रिवर को एक पैज आएगा नास्डील का उस पर याएक पना पैन नूमबर डालें अपना रिफंड च्रिक लें स्टेक्ड सिणश वहां से पता चल जार दाएगा इतन कि आपके अकाउंट में पैसा वह आपकी जिम्मवारी है कि उसको प्रोटेक्ट भी करें आप टेकनोलोजी के दौर में गुजर रहे हैं उस तरह से कोई भी रियक्शन या उस तरह की जल्दीबाजी में अपने कोई भी किसी के साथ उपन ना करें और वह भी ऐसे मैसे इंकम टेक्स डिफार्टमेंट की तरफ से नहीं आता है मंक्क कलिए समझ लें आस तक їसा ना आगे बी करें तो गुर्मेंट से आपको कोई 중요 मैसेज नहीं सो देट कि हम यूजर को भी बता है अगर इस तरह के मैसेज भी आए तो आप कॉमेंट में बॉक्स में आप उसकी स्क्रीन सोट लगा सकते हैं या मैसेज लिख सकते हम उस पर रिपलाई करेंगे या इसके हलामा भी अगर आपको लगता है कि कोई पॉइंट हमने मिस्स कर गया या कोई इंफॉमिशन में और देना चाहिए था वो भी तो आप कॉमेंट वाक्स में लिख सकते हैं तो आज के लिए इतना ही अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना और बिल बटन दबाना ना भूले साथ के साथ एंडॉइड पे आप हमारा आप टाउनलोड करके वहाँ भी देख सकते हैं फायर टीवी पे भी आप हमें देख सकते हैं आज के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवा थैंक यू